हेलो बच्चों, स्वागत है आपका हमारे doubtnut के लाइव सेशन में। तो कैसे हैं आप सभी? जल्दी से सभी बच्चे लाइव आ जाइए, उसके बाद हम क्लास को स्टार्ट करेंगे। और साथ ही साथ मुझे बताओ कि आपके बोर्ड एग्जाम्स की तैयारियां कैसी चल रही हैं। तो सभी बच्चे लाइव आ जाइए और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपकी एग्जाम्स की तैयारियां कैसी चल रही हैं और अभी तक कौन-कौन से टॉपिक्स आपने पढ़ लिए हैं। और एक बात बेटा, बोर्ड एग्जाम्स आने वाले हैं तो सबको एक टाइम टेबल बना लेना है भाई कि टाइम टेबल से क्या होगा, आपको पढ़ना ना आसान हो जाएगा। तो आज के आज सभी बच्चे टाइम टेबल बनाएंगे और उसमें नोट करेंगे कि मुझे ये चैप्टर इतने टाइम पढ़ना है, ये चैप्टर इतने टाइम कवर करना है। तो गुड आफ्टरनून बेटा, गुड आफ्टरनून टू ऑल। जल्दी से बताओ कैसे हैं सभी बच्चे और उनकी बोर्ड एग्जाम्स की तैयारियां कैसी चल रही हैं। हेलो बेटा, गुड आफ्टरनून बेटा। तो आज की क्लास में हम पढ़ेंगे Arthalankaar. हमने हमारी लास्ट क्लास में पढ़े थे अलंकार। अलंकार के दो प्रकार होते हैं, शब्दालंकार और Arthalankaar. तो आज की क्लास में क्या पढ़ेंगे? Arthalankaar. अब पहले बच्चों एक बात बताओ कि जो शब्दालंकार था उस वो किस किस बच्चों को समझ में आ गया था। Good afternoon Richa, good afternoon Khushi, good afternoon बेटा, गुड आफ्टरनून बेटा। बेटा आज आपकी ग्रामर की क्लास है, इसके नेक्स्ट क्लास में आपको कहानी पढ़ाई जाएगी, ठीक है। आपकी जो एक बहुत इंटरेस्टिंग सी स्टोरी है ना, टोपी शुक्ला, तो उसको पढ़ेंगे हम और उससे रिलेटेड सारे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस भी करेंगे, ठीक है। और कोई डाउट आपको? तो चलो पहले ये बताओ जल्दी से सभी बच्चे कि आपको शब्दालंकार कितने समझ में आए। अलंकार तो बनने लगे कि अभी भी कोई डाउट है? अगर कोई डाउट है तो जल्दी से पूछो। अभी तो नाम लिया बेटा आपका, ऋचा बोला ना अभी। गुड आफ्टरनून बेटा। तो बताओ आप सभी कैसे हो और जल्दी से बच्चे कमेंट बॉक्स में बताओ। अच्छा वेरी गुड बेटा। तो कमेंट बॉक्स में बताओ कि आपको अलंकार, शब्दालंकार कितने समझ में आ गए। हमने अपनी लास्ट क्लास में पढ़े थे शब्दालंकार, अनुप्रास अलंकार पढ़ा था ना, अनुप्रास अलंकार, श्लेष अलंकार। अच्छा बेटा आपको आंसर लिखने हैं तो एक बार ऐसा करो, दो बार उस आंसर को पढ़ो और एक बार कॉपी में नोट करके भी देखो, ठीक है। आपका हिंदी का पेपर इस बार सब्जेक्टिव टाइप आना है। कैसा आना? सब्जेक्टिव टाइप। तो उसमें आपको लिखना पड़ेगा। तो आपको पहले खुद से आप एक बार लिख के देख लो कि कहीं कोई मात्रा में कोई भी दिक्कत तो नहीं हो रही, कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है, क्योंकि मात्राओं पे क्या हो जाता है, हमारे मार्क्स कट जाते हैं। और इस बार हमारी पूरी कोशिश है कि हमारे हिंदी का पेपर बहुत अच्छा जाए, बिल्कुल भी मार्क्स ना कटे, ठीक है। तो सभी बच्चों अगर कोई भी डाउट है तो क्लास में पूछो, अगर कुछ समझ में नहीं आ रहा तो वो भी पूछो। वैसे एक बात हमेशा ध्यान रखना, हिंदी का पेपर सब्जेक्टिव टाइप है, तो आपको अभी अगर कोई भी डाउट्स है वो भी पूछ लो। कोशिश करना कि कोई टॉपिक पढ़ रहे हो तो इस बार एक बार उसको लिख के देख लो कि आपसे लिख के बहुत अच्छे से बन रहा है या नहीं। ठीक है बेटा, कोई डाउट? चलिए, तो हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था शब्दालंकार, आज की क्लास में हम पढ़ेंगे अर्थालंकार। ठीक है, चलो तो जान लेते हैं सबसे पहले अलंकार होता क्या है। तो लास्ट क्लास में हमने जाना था कि वाक्य की शोभा बढ़ाने वाले शब्दों को हम कहते हैं अलंकार। ठीक है, याद रखना अलंकार से हमेशा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो सभी बच्चों को क्लास को शुरू से लेके एंड तक पूरी क्लास देखनी है। ठीक है, पूरी क्लास देखना है, कोई भी बच्चा क्लास को बीच में छोड़ के नहीं जाएगा, क्योंकि इस बार का हम लोगों का क्या है, हम लोगों का उद्देश्य, हम लोगों का एम है कि हिंदी में हमें बहुत अच्छे नंबर चाहिए, बहुत अच्छे मार्क्स चाहिए, तो सबको क्लास को पूरा देखना है। और एक बात बच्चों, आपकी क्लास में, आपके एग्जाम्स में आपको निबंध भी आने हैं। ठीक है, निबंध आने हैं सभी के लिए, फाइव मार्क्स के निबंध तो आने ही आने हैं। उसके लिए एक जो मेरा जो चैनल है हिंदी हब, उसमें आपको सारे निबंध मिल जाएंगे, जैसे कोरोना पर निबंध और मिलेगा उस पर आपको विज्ञान का विज्ञान वरदान या अभिशाप या फिर अनुशासन का महत्व, तो ये जो भी निबंध है ये सब आपको उस चैनल पे मिल जाएंगे। तो जल्दी से उस चैनल को सब्सक्राइब करो और उस चैनल में कमेंट बॉक्स में आपको बताना भी है कि आपको कौन-कौन से निबंध पढ़ने हैं। ठीक है बच्चों, चलो तो स्टार्ट करते हैं। लिखा है वाक्य की सुंदरता बढ़ाने वाले शब्दों को हम क्या कहते हैं? अलंकार। कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना, भ्रमित बिल्कुल नहीं होना है। अलंकार क्या होते हैं? जो वाक्य की सुंदरता बढ़ाते हैं, अर्थात सुंदरता के साधन को हम अलंकार कहते हैं। याद रखना, सुंदरता के साधन को हम अलंकार कहते हैं। ठीक है, अच्छा तो आपको क्या जानना है? संदर्भ प्रसंग। ठीक है बेटा, जब आपकी बुक पढ़ाई जाएगी तो आपको ये सब पढ़ाया जाएगा। आप जब पढ़ेंगे कि संदर्भ क्या है, तो संदर्भ होता है उसमें आपको बताना पड़ता है कि वो जो आप कविता किस किस पुस्तक से ली गई है, उसके कवि कौन है। जैसे प्रस्तुत पंक्ति क्षितिज भाग कक्षा दस की पाठ्य पुस्तक क्षितिज भाग दो से ली गई है, इसके रचयिता या इसके कवि आप कुछ भी लिख सकते हैं, जो भी उसके कवि हो। ठीक है, ये सब आपको अपने एग्जाम्स में लिखना ही लिखना है। ठीक है, कोई भी बच्चा बात नहीं करेगा, क्लास को बहुत अच्छे से ध्यान से देखेगा, क्योंकि आपसे क्लास के एंड में आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ठीक है, तो आपको उनके आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में भी देना है। तो याद रखना कि जो वाक्य की सुंदरता बढ़ाते हैं उन्हें हम अलंकार कहते हैं।
चलिए, तो हमने अपनी लास्ट क्लास में भी जाना था कि अलंकार दो प्रकार के होते हैं। आप वैसे तो अलंकार तीन प्रकार के होते हैं, लेकिन टेंथ के सिलेबस में आप लोगों को सिर्फ दो ही टाइप्स पढ़ने हैं। जब आप बड़ी क्लासेस में जाएंगे तब आप अलंकार के तीन प्रकार पढ़ेंगे, ठीक है। चलो, तो ध्यान रखना, शब्दालंकार और अर्थालंकार। लास्ट क्लास में शब्दालंकार पढ़ा था, आज की क्लास में हम पढ़ेंगे अर्थालंकार। तो अर्थ अलंकार से के नाम सुन के आप इतना तो समझ गए होंगे कि अर्थालंकार होते क्या हैं। तो लिखा है परिभाषा, जहां पर अर्थ, अर्थ के माध्यम से काव्य में चमत्कार होता है वहां होता है हमारा अर्थालंकार। याद रखना, जहां पर शब्द के माध्यम से चमत्कार उत्पन्न हो उसे कहेंगे शब्दालंकार। जहां पर अर्थ के माध्यम से अलंकार, अर्थ के माध्यम से चमत्कार उत्पन्न हो, वाक्य की शोभा बढ़े, वहां आएगा आपका अर्थालंकार। तो अर्थालंकार के अंतर्गत अब चार अलंकार आते हैं, उत्प्रेक्षा अलंकार, उपमा अलंकार। याद रखना बच्चों, अक्सर बोर्ड एग्जाम्स में उपमा अलंकार से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसीलिए आपको उपमा अलंकार को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। और ये अलंकार बहुत अच्छे से समझ में भी आ जाता है क्योंकि ये थोड़ा सा आसान होता है, बस इसके लिए आपको बहुत ध्यान से सुनना है। तो लिखो, रूपक अलंकार, अतिशयोक्ति अलंकार, ये सारे जो अलंकार हैं ये आपके अर्थालंकार के अंतर्गत आते हैं। क्लियर है? जल्दी से बताओ, क्लियर है सभी बच्चों को? अब कोई भी डाउट तो नहीं है अर्थालंकार के टाइप्स में? अच्छा, कोई डाउट नहीं है? चलिए, तो अब जानेंगे सबसे पहले कि उपमा अलंकार होता क्या है, ठीक है। उपमा अलंकार, उपमा शब्द का अर्थ होता है तुलना करना, ठीक है। याद रखना, उपमा का अर्थ होता है तुलना करना, ठीक है। तुलना करते हैं ना, घरों में तुलना की जाती है कि देखो बड़े भाई के मार्क्स इतने अच्छे आए, तुम्हारे इतने कम क्यों आए। तो वहां पे क्या हो रही है, बड़े भैया या बड़ी बहन से हमारी तुलना ही तो हो रही है, ठीक है। तो तुलना का अर्थ होता है उपमा, उपमा देना। हमेशा याद रखना, आपको क्वेश्चंस उपमा अलंकार से पूछे जाते हैं। तो उपमा शब्द का अर्थ होता है तुलना। जब किसी व्यक्ति वस्तु, जब किसी व्यक्ति वस्तु की तुलना दूसरे व्यक्ति या वस्तु से की जाती है, वहां पर होता है हमारा उपमा अलंकार। वेरी गुड बेटा, उपमा को हम इंग्लिश में कहते हैं कंपेयर करना। कहते हैं ना कि हम सबसे कंपेयर क्यों करें, तो वो आ-, आपको यहाँ पे ये जानना है कि अगर किसी वाक्य में, किसी कविता में, किसी दोहे में अगर वहां पे किसी वस्तु या व्यक्ति या घटना की तुलना की जा रही है, उनको एक दूसरे से कंपेयर किया जा रहा है, तो वहां होगा आपका उपमा अलंकार, ठीक है। चलो, कोई डाउट है उपमा अलंकार में तो अभी पूछ लो।
जल्दी से। अरे ये तो बताओ कि उपमा अलंकार के उदाहरण क्या है, पढ़े होंगे, किसी को आइडिया है क्या उदाहरण होगा इसका? जल्दी से बताओ। वेरी गुड बेटा, नीलम, नीलम चंद्रमा जैसी सुंदर है, तो ये कैसी है, उसकी तुलना चंद्रमा से की जा रही। वेरी गुड बेटा, तो यहाँ पे होगा आपका उपमा अलंकार। वेरी गुड। चलो तो बच्चों को अलंकार समझ में आ रहे हैं। चलिए अब हम जानेंगे इसका उदाहरण। ठीक है, क्या है, हम लोग व्याकरण पढ़ रहे हैं, ग्रामर पढ़ रहे हैं, तो मैम हमेशा एक ही बात कहती है कि ग्रामर के ज्यादा से ज्यादा उदाहरण समझो, क्योंकि ग्रामर को आसान रूप से समझने के लिए उसके उदाहरण को समझना बहुत जरूरी होता है। चलिए तो उदाहरण है, सागर सा गंभीर हृदय हो, सागर सा गंभीर हृदय हो, गिरी सा ऊँचा जिसका मन। गिरी, गिरी यानी कि पर्वत, पहाड़, सागर यानी कि समुंदर। ठीक है, तो यहाँ पे तुलना हो रही है कि किसी व्यक्ति का जो हृदय हो वो कैसा हो, सागर जैसा गंभीर हृदय हो। तो यहाँ पे क्या हो रही है, तुलना हो रही है। क्या हो रही है, तुलना। तो ये आपका उपमा अलंकार के अंतर्गत आएगा। गिरी सा ऊँचा जिसका मन, और जिसका जो मन है वो पर्वत से भी ऊँचा हो। ठीक है, याद रखना, जिस कविता में, दोहे में अगर तुलना हो रही है तो वहां पे आपका आपका उपमा अलंकार। और बच्चों एक बात ध्यान से सुनना कि अगर आप आगे जाके प्रतियोगी परीक्षाओं की या फिर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हैं तो आपको hindi grammar आती ही आती है, इसीलिए भी आपको बहुत ध्यान से क्लास को सुनना है, समझना है और क्लास को शुरू से लेके एंड तक पूरा देखना है। चलिए तो यहाँ पे एक और उदाहरण से समझते हैं। नील गगन सा शांत हृदय था, सो रहा। ठीक है, तो यहाँ पे हृदय की तुलना किससे हुई है, नील गगन से। गगन यानी कि आकाश, अंबर, अंतरिक्ष, बादल। ठीक है, चलो तो याद रखना, जहाँ हृदय की तुलना नील गगन से की गई है, ठीक है, वहाँ पे होगा आपका उपमा अलंकार। ठीक है, अब उपमा अलंकार के भी कुछ प्रकार होते हैं, उनके कुछ भेद होते हैं। आपको याद रखना है कि भाई उपमा हो तो रही है, तुलना हो तो रही है, लेकिन किसकी तुलना हो रही है, किससे तुलना हो रही है और तुलना करने के लिए कौन-कौन से शब्दों का प्रयोग किया गया है, ये सब आपको जानना जरूरी है।
चलो तो अब उपमा अलंकार के अंग जानते हैं। उपमा अलंकार के चार अंग होते हैं, याद रखना, उपमेय, उपमान, वाचक शब्द और साधारण धर्म। ठीक है, थोड़े से ये लग रहा होगा कि यार ये तो नाम सुन के थोड़े से कठिन लग रहे होंगे, लेकिन अगर इनको बहुत ध्यान से समझोगे, ध्यान से सुनोगे तो ये बहुत आसान है। तो याद रखना है, एग्जाम में कभी-कभी ऑब्जेक्टिव टाइप में पूछ लिया जाता है कि उपमा अलंकार के कितने अंग होते हैं। आपको याद रखना है कि उपमा अलंकार के कितने अंग होते हैं, चार अंग होते हैं। और वो चार अंग कौन-कौन से हैं? उपमेय, उपमान, वाचक शब्द और साधारण धर्म। ठीक है, अब जान लेते हैं कि ये उपमेय और उपमान होते क्या है। उपमेय, उपमेय का अर्थ है उपमा देने के योग्य। अगर जिस वस्तु की समानता किसी दूसरी वस्तु से की जा रही है तो वहां पर उपमेय होता है। तो जिसकी, जिसकी तुलना की जा रही है, ठीक है, क्या है, जिसकी तुलना की जा रही है वो होगा उपमेय, और जिससे तुलना की जा रही है वो होगा आपका उपमान। या, याद रखना, उपमेय और उपमान में कभी भी आपको कंफ्यूज नहीं होना है। ठीक है, अच्छा आपकी बुक में दो है, हाँ बेटा आपको याद रखने हैं उपमेय और उपमान। ठीक है, अगर आपकी बुक में दो है तो आप दो याद रखो, क्योंकि आप आगे आने वाली क्लासेस में जब आप टेंथ के बाद इलेवेंथ में जाएंगे तब आप चार ही पढ़ेंगे। तो अभी इतना याद रखो कि उपमा अलंकार के चार अंग होते हैं, उपमेय, उपमान, साधारण धर्म और वाचक शब्द। ये सब आपको याद रखने हैं। उपमेय का अर्थ है उपमा जिसकी तुलना की जाए। अब आते हैं उपमान पे। उपमान क्या होता है? तो उपमेय की उपमा जिससे दी जाती है उसे हम उपमान कहते हैं, मतलब जिससे तुलना की जाती है। जैसे एक बहुत ही साधारण सा एक वाक्य है कि उस वह सुंदरता का प्रतिमान है। किसका प्रतिमान है? सुंदरता का, ब्यूटी का। तो प्रतिमान से क्या हिसाब लगा सकते हैं कि प्रतिमान मतलब कि उपमान। ठीक है, तो जिससे तुलना की जाए और जिसकी तुलना की जाए कभी भी कंफ्यूज नहीं होना है, याद रखना है। उपमा का अर्थ होता है तुलना करना। अब ये भी तो पता होना चाहिए कि किसकी तुलना हो रही है और किससे तुलना हो रही है, दोनों बातों को बहुत ध्यान से सुनना। अब आया हमारा वाचक शब्द। ठीक है, वाचक शब्द को क्या कहते हैं? जब उपमेय और उपमान में समानता दिखाई जाए और वहां पर प्रयोग किए जाने वाले शब्द को, अब मान लो किसी वस्तु व्यक्ति में समानता दिखाई जाए, अब उन समानता को दिखाने के लिए जो शब्द का प्रयोग कर रहे हैं वो होगा हमारा वाचक शब्द। ठीक है, क्या होगा? वाचक शब्द।
अब आते हैं हम साधारण धर्म पे। तो दो वस्तुओं के बीच समानता दिखाने के लिए जब किसी ऐसे गुण या धर्म की मदद ली जाती है जो दोनों में वर्तमान स्थिति में हो, ठीक है, उसे क्या कहेंगे हम? उसे कहेंगे हम साधारण धर्म। बस इतना याद रखना है कि तुलना करने के लिए जिस शब्द का प्रयोग हुआ रहा है वो क्या होगा? वाचक शब्द होगा। और तुलना करने के लिए जो गुण धर्म अपनाया जा रहा है वो होगा आपका साधारण धर्म। वेरी गुड सिद्धार्थ, सिद्धार्थ ने तो उपमा अलंकार का उदाहरण भी बताया है। वेरी गुड बेटा। चलो तो याद रखना है आपको उपमा अलंकार यानी कि जहां पर तुलना की जा रही है या फिर समानता बताई जा रही है तो वहां पे होगा आपका उपमा अलंकार। और साथ ही साथ ये भी याद रखना कि उपमा अलंकार के चार अंग होते हैं, उपमेय, उपमान, वाचक शब्द और साधारण धर्म। बच्चों, सभी बच्चों ध्यान से सुनना, इस बार के बोर्ड एग्जाम में CBSE बोर्ड, कोई भी बोर्ड हो, सबको टॉप करना है। हिंदी के पेपर में तो सबको बहुत अच्छे से लिखना है, क्योंकि आपकी हिंदी की क्लासेस प्रॉपर हो रही हैं, रेगुलर हो रही हैं और आपको बच्चे क्लासेस अटेंड भी कर रहे हैं, तो मतलब मैं श्योर हूँ कि बच्चों का पेपर बहुत अच्छा जाएगा। ठीक है, चलो जल्दी से बताओ किस किस बच्चे को अलंकार में कोई भी परेशानी नहीं है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताएंगे, सारे बच्चे आंसर देंगे। और मैंने बता कहा ही आपको कि आपको एग्जाम्स की तैयारी कैसे करनी है, एक टाइम टेबल बना लो और बहुत ही कॉन्सेंट्रेट होके अपने एग्जाम्स की तैयारी करो। फिर एग्जाम्स हो जाए ना, फिर तो आप लोगों को बहुत बहुत ज़्यादा मस्ती करनी ही करनी है, लेकिन अभी सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई करो, ठीक है। बाद में आपको कभी रिग्रेट ना हो कि मैम कह रही थी टाइम है पढ़ लो। अगर पढ़ लोगे तो थोड़े से ज़्यादा नंबर आ जाएंगे, एक्स्ट्रा पढ़ाई से एक्स्ट्रा मार्क्स भी तो मिलेंगे। ये भी तो सोचो कि अगर ज़्यादा पढ़ोगे तो ज़्यादा नंबर भी लाओगे, ठीक है। चलो कोई परेशानी नहीं है बेटा, चलो अच्छी बात है। चलिए अब हम पढ़ेंगे रूपक अलंकार कि रूपक अलंकार क्या होता है, ठीक है। परिभाषा है जब दो व्यक्ति या बस दो वस्तुओं को एक समान, एक जैसा बताया जाए, वहां पे होगा आपका रूपक अलंकार, ठीक है। आप लोग जो अपनी बुक्स में जो कविताएं पढ़ते हैं उनमें ज्यादा रूपक अलंकार बताया जाता है, ठीक है। तो वहां पे क्या होता है कि किन्हीं दो वस्तु, किन्हीं दो व्यक्तियों को एक जैसा बताया जाता है, एक जैसा एक समान बताया जाता है, तो वो आते हैं आपके रूपक अलंकार की श्रेणी में। अब आ रही है बेटा आपको आवाज? चलो तो हम पढ़ रहे थे रूपक अलंकार, ठीक है। अब रूपक अलंकार को कैसे समझेंगे? उदाहरण के द्वारा है। तो अगर आपके मन में कोई उदाहरण है रूपक अलंकार का, कहीं पढ़ा हो, तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताओ कि रूपक अलंकार का उदाहरण क्या होगा। आप कोई सॉन्ग भी बता सकते हो बॉलीवुड का कि कहाँ पर दो चीजों, दो वस्तुओं को एक जैसा बताया जा रहा है।
वेरी गुड बेटा, चरण कमल बंदो हरिराय, इसमें रूपक अलंकार है, ठीक है, याद रखना इसमें क्या है, रूपक अलंकार, क्योंकि इसमें भगवान के चरणों को कमल के जैसा बता रहे हैं, मतलब दो चीजों को एक जैसा बता रहे हैं, तो वो आपका आएगा रूपक अलंकार के अंतर्गत, ठीक है। चलिए जल्दी से इसका उदाहरण देखते हैं। उदाहरण है, मैया मैं तो चंद्र खिलौना ले हूं। जब आप लोगों ने सूरदास के दोहे पढ़े होंगे तो उसमें पढ़ा होगा आपने कि मैया मैं तो चंद्र खिलौना ले हूं। इसका अर्थ क्या है कि माँ मुझे तो चंद्र खिलौना चाहिए ही चाहिए। तो यहाँ पे क्या बताया गया कि जो वो बच्चा है वो बच्चा खिलौना और चंद्रमा को एक जैसा ही समझता है। वो क्या समझ रहा है कि जो चंद्रमा है जो आका, आकाश में दिखाई दे रहा है वो क्या है, वो एक खिलौना है। तो कवि ने यहाँ पर चंद्रमा और खिलौने को एक समान बताया है, एक जैसा बताया है, तो यहाँ होगा आपका रूपक अलंकार, ठीक है। चलो तो लिखा है, अब इसको एक और उदाहरण से समझते हैं, समझे? एक और उदाहरण से आप लोगों के दिमाग में कोई उदाहरण आया क्या रूपक अलंकार का? नहीं आया तो कोई बात नहीं, अगर आया है तो बता दो। चलो तो दूसरा है, पायोजी मैंने राम रतन धन पायो। अगर मीरा के दोहे पड़े होंगे तो वो क्या कहती हैं, पायोजी मैंने राम रतन धन पायो। तो इस पूरे दोहे में जो कवि कवयित्री हैं उनने राम, राम और रतन को ही धन बताया है। क्या बताया है? राम और रतन को ही धन बताया है। लिखा है राम रतन को मैया पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। तो उनके लिए जो राम है वो ही रतन है, वो ही धन है, वो ही संपत्ति है। राम रतन रूपी धन पायो, मतलब कि राम का नाम उनके लिए ईश्वर क्या है, धन संपत्ति है। ठीक है, आपको याद रखना है कि किस तरीके से आपको जो रूपक अलंकार है उसमें दो वस्तुओं को एक समान बताया जाता है। ठीक है, वेरी गुड बेटा। चलिए तो अब देखते हैं उत्प्रेक्षा अलंकार। तो जब तुलना हो रही है और तुलना के साथ साथ कोई कल्पना भी हो रही है, याद रखना तुलना हो रही है और तुलना के साथ साथ यहाँ पर कल्पना भी की जा रही है, ये आएगा आपका उत्प्रेक्षा अलंकार के अंतर्गत। ठीक है, कोई बात नहीं बेटा, अगर आप लेट हो तो याद रखना, ध्यान रखना कि क्लास में टाइम से आओ। क्या होगा अगर आप क्लास को बीच में आओ, आओगे तो आपको समझ में नहीं आएगा, तो कोशिश करना कल से क्लास में टाइम पे आओ। आज आपको क्लास में पढ़ाया जा रहा है अलंकार, Arthalankaar, अर्थालंकार की परिभाषा और अर्थालंकार के अंतर्गत कौन-कौन से और अलंकार आते हैं। ठीक है, चलिए, तो जब किसी दो के बीच तुलना होती है तो एक को उपमेय कहते हैं और दूसरे को उपमान कहा है। यहाँ पे लिखा है कि जिसकी तुलना हो रही है उसे कहते हैं उपमेय और जिससे तुलना हो रही है उसे कहते हैं उपमान। जब उपमेय में उपमान की तुलना करते हुए कल्पना की जाए, याद रखना, जब उपमेय में उपमान की तुलना करते हुए कोई कल्पना की जाए, वहां होगा आपका उत्प्रेक्षा अलंकार। तो सभी बच्चों को ध्यान रखना है कि अगर आप कोई कविता पढ़ रहे हैं तो उस कविता में जहाँ पे उपमा तुलना भी हो रही है, ठीक है, और तुलना के साथ साथ क्या हो रहा है, वहां कोई एक कल्पना, कोई इमेजिनेशन भी हो रहा है, वहां होगा आपका उत्प्रेक्षा अलंकार। चलो इसको एक उदाहरण से समझते हैं। उदाहरण है जैसे पाहुन, पाहुन यानी कि मेहमान, ठीक है। गांव में जो हमारे मेहमान आते हैं, अतिथि आते हैं, उनको हम कहते हैं पाहुन। तो पाहुन जो आए हो गांव में शहर के, मेघ आए बड़े बन के सवर के। तो इस उदाहरण में क्या आपको देखने मिल रहा है कि जो मेहमान, जो गांव शहर से जो मेहमान आए हैं वो कैसे लग रहे हैं, वो लग रहे हैं जैसे मेघ आए हो, यानी कि बादल आए हो बन के सवर के, ठीक है। तो आपको इसमें क्या हो रहा है, इसमें तुलना भी हो रही है और साथ ही साथ यहाँ पर कल्पना भी की जा रही है। याद रखना, जहां पे तुलना हो और साथ ही साथ कोई कल्पना भी की जाए, वहां होगा आपका उत्प्रेक्षा अलंकार। अलंकार पढ़ रहे हो तो इनको उदाहरण के साथ ही पढ़ना। चलिए एक और उदाहरण से समझते हैं। लिखा है, जान पड़ता है नेत्र देख, बड़े बड़े हीरो में गोल नीलम है जड़ी। ठीक है, एक और उदाहरण से हम समझ रहे हैं उत्प्रेक्षा अलंकार। जान पड़ता है नेत्र, नेत्र यानी कि आंखें, याद रखना नेत्र का पर्यायवाची पूछा जाता है, या आंखों, इनको हम क्या कहते हैं, आंख, नयन, नेत्र, लोचन, ठीक है। तो जान पड़ता है नेत्र देख, बड़े बड़े हीरो में गोल नीलम है जड़े। तो यहाँ पर जो बड़े बड़े नेत्र हैं, ठीक है, जो बड़े बड़े नेत्र हैं उनमें क्या कहा गया है कि उनमें नीलम जड़े हुए हैं। तो यहाँ पे क्या हो रही है, कल्पना, तुलना भी की जा रही है और कल्पना भी की जा रही है। जैसे यहाँ पे लिखा है, कवि कह रहा है कि तुम्हारी बड़ी बड़ी आंखें ऐसी लगती हैं जैसे कि हीरो में नीलम जड़े हुए हो। तो दिख रहा होगा नयन लोचन। हाँ बेटा, ये जो आपका आईज आंखें हैं, इनके पर्यायवाची शब्द होते हैं नयन, नेत्र और लोचन, ठीक है। याद रखना एग्जाम में पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द पूछे जाते हैं, तो आपको पता होना चाहिए। हम लोगों ने इस पे क्लासेस भी रखी हैं, पर्यायवाची शब्द भी पढ़े हैं और विलोम शब्द भी पढ़े हैं। अगर किसी बच्चे ने वो क्लास मिस कर दी हो तो अभी भी आपको ऐप पे या फिर यूट्यूब पे वो क्लास मिल जाएगी, ठीक है। चलो, तो यहाँ पे आपको तुलना भी हो रही है और साथ ही साथ उपमा भी और साथ ही साथ कल्पना भी हो रही है।
अब है हमारा अतिशयोक्ति अलंकार। कभी सुना है अतिशयोक्ति शब्द, अतिशयोक्ति वर्ड कभी सुना है आप लोगों ने? वेरी गुड सिद्धार्थ। जहां पे हम किसी बात को बढ़ा चढ़ा के बता दें, बताते हैं ना अक्सर, कहते हैं नमक मिर्च लगा के बता रहे हैं, यानी कि बात को बढ़ा चढ़ा के बता रहे, वहां पे होता है आपका अतिशयोक्ति अलंकार। ठीक है, चलो तो अतिशयोक्ति अलंकार को भी परिभाषा यह है कि जिस काव्य में, जिस कविता में किसी भी बात को बढ़ा चढ़ा के बताया जा रहा है, वहां पे होता है आपका अतिशयोक्ति अलंकार। अच्छा, तो बेटा इसके लिए तो आप ही को इस लाइव सेशन की लिंक को सारे बच्चों के साथ, अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर करना होगा। ठीक है, चलिए तो ध्यान से देखना, इसका उदाहरण लिखा है, आगे नदियां पड़ी या पार, घोड़ा कैसे उतरे पार, राणा ने सोचा इस पार, तब तक चेतक था उस पार। ठीक है, तो यहाँ पे बात हो रही है महाराणा प्रताप की। महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम था चेतक। याद रखना, महाराणा प्रताप के घोड़े का क्या नाम था? चेतक। तो यहाँ पे एक बार क्या हुआ कि महाराणा प्रताप अपने घोड़े से कहीं जा रहे होंगे, तो वो घोड़ा महाराणा प्रताप को लगा कि बेटा ये चार बजे वाली क्लास भी होगी, ठीक है, एक बजे होती है आपके अल्टरनेट डेज पे और चार बजे क्लास आपकी डेली होती है, उसमें आपको ग्रामर पढ़ाई जा रही है। तो ध्यान रखना, यहाँ पे जब महाराणा प्रताप अपने घोड़े के साथ कहीं जा रहे थे तो उन्होंने देखा कि बहुत बड़ी नदियां हैं। अब उनके मन में एक बात आई कि मेरा जो घोड़ा है वो इन नदियों को कैसे पार करेगा। लेकिन जब ये, वो ये बात सोच रहे थे तब तक उनका जो घोड़ा था वो नदी पार कर चुका था। ठीक है, तो ऐसा कभी हो सकता है? नहीं हो सकता ना। लेकिन यहाँ पे इस दोहे में इस बात को थोड़ा सा बढ़ा चढ़ा के बताया गया, बताया गया, थोड़ी सी नमक मिर्च लगा के बताई गई। तो यहाँ पे होगा आपका उत्प्रेक, सॉरी, यहाँ पे होगा आपका अतिशयोक्ति अलंकार। ठीक है, इसमें इसका वर्णन बहुत बड़ा चढ़ाकर किया गया है, इसीलिए यहाँ पर अतिशयोक्ति अलंकार है। ठीक है, चलो तो हमने चारों अलंकार पढ़ लिए, अलंकार के उदाहरण पढ़ लिए। अतिशयोक्ति का एक उदाहरण और पढ़ते हैं। अनुमान की पूंछ में लगन न पाई आग, सारी लंका जरी गई, गए निशाचर भाग। निशाचर, निशाचर मतलब कि राक्षस। ठीक है, तो यहाँ पे बताया गया है कि हनुमान की पूंछ में, ये बताओ रामायण किस किसने देखी? रामायण अगर देखी होगी तो उसमें देखा होगा कि कैसे एक बार हनुमान को सजा दी गई, तो क्या किया गया, उनकी पूंछ में आग लगा दी गई। तो उससे क्या हुआ कि उनकी पूंछ तो नहीं जली लेकिन लंका जल गई। ठीक है, तो यहाँ पे लिखा है कि यहाँ हनुमान की पूंछ में आग लगने के पहले ही सारी लंका का जलना और राक्षसों के भागने का जो वर्णन है वो बहुत ही बड़ा चढ़ाकर बताया गया है, ठीक है। अच्छा, आपने देखी है, वेरी गुड बेटा, आपने देखी होगी तो समझ आ गया होगा कि कैसे उसमें हनुमान की पूंछ में आग लगा दी जाती है। लेकिन यहाँ पे इस दोहे में इस बात का वर्णन थोड़ा सा बढ़ा चढ़ा के किया गया है, ठीक है। तो ये दोहा भी आपका आएगा अतिशयोक्ति अलंकार के अंतर्गत, ठीक है। गुड आफ्टरनून बेटा। चलो अब जल्दी से अब आ रहे हैं हमारे सामने क्वेश्चन आंसर, तो सारे बच्चे कमेंट बॉक्स में आंसर देंगे, ठीक है। चलो तो क्वेश्चन है, हरिपद के कोमल कमल से इनमें कौन सा अलंकार है, जल्दी से बताओ। हाँ बेटा, लंका में आग लग जाती है और जो सोने की लंका हो जाती है वो पूरी जल जाती है। चलिए तो इसका आंसर दो, यमक अलंकार, अनुप्रास, उपमा या फिर मानवीकरण अलंकार। उपमा अलंकार, वेरी गुड बेटा। चलो तो बच्चों को अलंकार समझ में आ गए हैं, ठीक है। मान लें कि अब आप लोगों के एग्जाम में अलंकार से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे तो आपसे आंसर बन जाएंगे। नेक्स्ट है, कहे कवि बैनी बैनी ब्याल की चुरा चुराई लीन्ही, इसमें अलंकार बताना है। तो बहुत ध्यान से देखना, यहाँ पे जो दो शब्द है वो बार बार आए हैं, ठीक है। कैसे आए हैं? बार बार आए हैं, लेकिन इन दोनों का जो अर्थ है, सॉरी ये आपका हो गया, आपने पिछली क्लास में अपनी लास्ट क्लास जिस बच्चे ने अटेंड की होगी उससे इसका आंसर बन ही जाएगा, बनेगा। यहाँ पे लिखा है कवि कहे बैनी बैनी बयाल की चुराई लीन्ही, मतलब यहाँ पे जो कवि है राम वृक्ष बैनीपुरी, उनकी बात हो रही है। तो दो शब्द आए हैं और उनके दोनों बार अर्थ क्या है, अलग अलग। Very good Siddharth, very good बेटा। तो ये आपका आएगा यमक अलंकार के अंतर्गत, क्योंकि यमक का अर्थ होता है दो, और जहां जिस किसी वाक्य में, जिस किसी कविता में कोई शब्द दो बार आए और दोनों बार ही उसका जो अर्थ है वो डिफरेंट डिफरेंट, वो अलग अलग आए, वहां होता है आपका यमक अलंकार, ठीक है। यहाँ पे पहला जो बैनी शब्द है इसका इसका अर्थ है जो कवि का नाम राम वृक्ष बैनीपुरी, और दूसरा बैनी का अर्थ है चोटी, ठीक है, याद रखना। वेरी गुड बेटा। चलिए नेक्स्ट है, मुख बाल रवि सम लाल होकर ज्वाल सा बोधित हुआ। इसमें आपको अलंकार बताना है। तो अलंकार बताने के लिए आपको पहले बहुत अच्छे से इस दोहे को समझना होगा। मुख बाल रवि, ठीक है, रवि यानी कि सूरज, मुख बाल रवि सम लाल होकर ज्वाल सा बोधित हुआ। तो इसमें बताया गया है कि जो छोटे हनुमान जी का जो छोटा रूप है वो किस तरीके से उनका जो मुख था वो सूरज के समान लाल होके चमक रहा था। यहाँ पे क्या हो रही है, तुलना हो रही है ना कि मुख बाल रवि सम लाल होकर, मतलब हनुमान जी का जो मुख था वो लाल होकर सूरज के समान ज्वाल सा बोधित हुआ, सूरज के समान दिखाई दिया। तो ये आपका आएगा, जल्दी से बताओ। नहीं बेटा, ये अनुप्रास, अनुप्रास अलंकार इसमें नहीं होगा। अनुप्रास अलंकार में वर्ण की, अक्षर की आवृत्ति होती है, अक्षर को रिपीट किया जाता है, ठीक है। तो ये आएगा आपका उपमा अलंकार के। जिन जिन बच्चों ने उपमा अलंकार कहा है उनका आंसर राइट है। कोई बात नहीं, कभी कभी कंफ्यूजन हो जाती है, याद रखना जहां पर वर्ण या फिर अक्षर को रिपीट किया जाए वो होता है आपका अनुप्रास अलंकार। लेकिन यहाँ पे तुलना हो रही है, जो बाल हनुमान का मुख सूरज जैसा बताया जा रहा है, तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे होगा आपका उपमा अलंकार। तो हमारा सी वाला विकल्प इसका सही उत्तर होगा। चलिए नेक्स्ट है सहस्त्र बाहु सम सो रिपु मोरा। अब इसमें आपको अलंकार पहचानना है, लेकिन उसके पहले आपको इस दोहे को समझना होगा। रिपु, रिपु का अर्थ होता है दुश्मन, ठीक है, याद रखना रिपु का अर्थ होता है दुश्मन। तो यहाँ पे जब राम लक्ष्मण और परशुराम की जब आपस में बातचीत हो रही थी, बेटा ये क्लास एक बजे स्टार्ट होती है, याद रखना क्लास की टाइमिंग एक बजे है। तो जब राम लक्ष्मण और परशुराम का जो संवाद हो रहा था, बात हो रही थी, तो जब जो राम जी थे उनने क्या किया, उनने शिव धनुष तोड़ दिया। इससे परशुराम को बहुत ज्यादा गुस्सा आ गया। तो वो आए और वो कहते हैं, उनका एक बहुत बड़ा शत्रु था, दुश्मन था, जिसका नाम था सहस्त्र बाहु। याद रखना उनके दुश्मन का नाम था सहस्त्र बाहु। तो वो यहाँ पे कहते हैं कि जिसने भी ये जो धनुष है, जिसने भी ये धनुष तोड़ा है वही मेरा बहुत बड़ा शत्रु है, यानी कि जो मेरा सबसे बड़ा शत्रु है सहस्त्र बाहु, तो वो इंसान भी सहस्त्र बाहु के समान ही मेरा दुश्मन होगा, मेरा शत्रु होगा। तो समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे सहस्त्र बाहु से तुलना की जा रही है। क्या की जा रही है? सहस्त्र बाहु से तुलना। तो ये भी आपका आएगा उपमा अलंकार के अंतर्गत, ठीक है, हमारा सी वाला विकल्प इसका सही उत्तर होगा। चलिए नेक्स्ट है, बरस रहा है रवि अनल भूतल तवासा जल रहा। इसके लिए उपयुक्त अलंकार को आपको चुनना है। बच्चों एग्जाम्स में इसी तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, आपको दोहा या कविता दी गई होगी, आपको उसमें पहचानना है कौन सा अलंकार है, ठीक है।
चलो, तो बरस रहा है रवि, रवि अनल, ठीक है, अनल का मतलब होता है आग, याद रखना आग का अग्नि का पर्यायवाची पूछा जाता है तो अनल, अनल का मतलब भी होता है आग, ठीक है। बरस रहा है रवि अनल, भूतल तवासा जल रहा है। तो इसमें कहा गया है कि जो रवि यानी कि सूरज, याद रखना सूरज के पर्यायवाची होते हैं रवि, दिनकर, भास्कर। तो इस दोहे में कहा गया है कि जो सूरज है वो बरस रहा है, ठीक है, वो आग जैसा बरस रहा है। और जो भूतल, भूतल यानी कि पृथ्वी, पृथ्वी तवा के जैसे जल रही है। कैसे? तवा के जैसे, गरम तवा के जैसे पृथ्वी जल रही है। तो जब सूरज है वो आग बरसेगा तो पृथ्वी जलेगी ही। तो यहाँ पे आपको फिर से तुलना ही हो रही है, ठीक है, तुलना हो रही है, यानी कि आपका ये भी उपमा अलंकार। एक बात तो आप लोगों को समझ में आ गई होगी, जो उपमा अलंकार है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है और सबसे ज्यादा क्वेश्चंस उपमा अलंकार से पूछे जाते हैं, ठीक है। अगर कोई डाउट है तो अभी आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ लो, और नहीं डाउट है तो ये भी बता दो कि भाई कोई भी डाउट नहीं है। आ रहा है समझ में, क्लियर है सबको? चलिए, तो वेरी गुड बेटा, इसमें आपका आएगा उपमा अलंकार। अब है मखमल सा झूला पड़ा हाथी सा टीला, अलंकार की पहचान करें। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, मखमल के झूला की तुलना हाथी के टीले से हो रही है ना, हो रही है। अच्छा, कोई डाउट नहीं है, वेरी गुड बेटा। तो ये भी आपका आएगा उपमा अलंकार के अंतर्गत। याद रखना क्या है, आपको अलंकार को पहचानना सीखना है, ठीक है। अलंकार को कैसे पहचानोगे? जब उसकी परिभाषा पढ़ोगे, उसको समझोगे, तभी तो आप अलंकार को पहचान सकोगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बच्चे ही देंगे, तो जल्दी से पढ़ो। हाय फूल सी कोमल बच्ची हुई राख की ढेरी, इसमें कौन सा अलंकार है? जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताओ इसमें कौन सा अलंकार है। उपमा अलंकार, यमक अलंकार, मानवीकरण या फिर अतिशयोक्ति अलंकार। जल्दी से बताओ इसमें कौन सा अलंकार आएगा। हाय फूल सी कोमल बच्ची हुई राख की ढेर, उपमा। वेरी गुड बेटा, इसमें भी आपका उपमा अलंकार ही आएगा क्योंकि यहाँ पे फूल की बच्चे की तुलना हो रही है राख की ढेरी से, तो क्या आएगा? उपमा अलंकार। Very good Siddharth, Diksha, very good. चलिए अब है शशि मुख पर घूंघट डाले, कौन सा अलंकार है? याद रखना, आपको ध्यान से सुनना है, समझो लिखा क्या है, शशि मुख पर घूंघट डाले। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, जल्दी से पहले इसका आंसर बताओ। यहाँ पे उपमा अलंकार नहीं आएगा, ये बता दिया मैंने, जल्दी से आप बताओ अब क्या आएगा।
जल्दी से सोचो, दिमाग लगाओ कि इसका आंसर क्या होगा। उपमा अलंकार नहीं होगा, ठीक है। वेरी गुड बेटा, यहाँ पे होगा आपका रूपक अलंकार, क्योंकि यहाँ पे शशि को यानी कि चंद्रमा को और मुख को एक जैसा बताया गया है, ठीक है। शशि, शशि का मतलब होता है चंद्रमा, चंद्रमा के पर्यायवाची होते हैं राकेश और शशि, याद रखना पर्यायवाची पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये आपका आएगा रूपक अलंकार के अंतर्गत, हमारा का वाला विकल्प सही उत्तर होगा। तो बच्चों आज की क्लास में हमने जाने शब्द Arthalankaar. याद रखना अलंकार दो प्रकार के होते हैं और दो प्रकार के अलंकारों में भी अलग-अलग अलंकार होते हैं। तो आज की क्लास जिस बच्चे को समझ आ गई है वो भी इस क्लास को लाइक करेंगे और साथ ही साथ इस क्लास, इस क्लास की कमेंट बॉक्स में आप बताएंगे कि आपको नेक्स्ट क्लास में कौन सा टॉपिक पढ़ना है, ठीक है। तो बच्चों आपको आपके एग्जाम्स के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं, ठीक है। अच्छा हिंदी की बुक, ठीक है बेटा, आपको हिंदी की बुक भी पढ़ाई जाएगी, ठीक है। चलिए तो अच्छा ठीक है, आपको आपकी हिंदी की बुक पढ़ाई जाएगी। बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं कि मैम हिंदी की बुक पढ़ा दो, तो आपकी नेक्स्ट क्लास में आपको बुक पढ़ाई जाएगी। तब तक के लिए अपनी जोड़ों शोरों से अपनी परीक्षाओं की तैयारी कीजिए, अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care.